नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel advocate Jagjeet Kumar Bhatt में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों दोस्तों आज हम लोग फिर से एक बार बात करने जा रहे हैं बिहार नगर निकाय चुनाव के विषय में कि किस तरीके से बिहार के मुख्यमंत्री श्री आदरणीय Nitish Kumar जी जो हैं केवल और केवल इस पूरे मामले का राजनीतिकीकरण कर चुके हैं, राजनीतिकीकरण कर चुके हैं। इस चुनाव से इस चुनाव से उन्हें कोई लेना देना नहीं है दोस्तों, कोई लेना देना नहीं है। इस किसी भी डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के लिए जिस तरीके से आदरणीय Nitish Kumar जी कर रहे हैं वो कतई सही नहीं है, कतई सही नहीं है दोस्तों। क्योंकि मैं ये बात क्यों बोल रहा हूं दोस्तों, क्योंकि ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट के द्वारा जो अपने 4 अक्टूबर के जो जजमेंट दिया गया था, उस जजमेंट में मात्र मात्र पटना हाईकोर्ट ने इतना कहा था कि आप चुनाव कराएं, हमें कोई दिक्कत नहीं है, बस आपने जो ओबीसी को चुनाव में आरक्षण दिए हैं उसे जनरल कैटेगरी कर दें तथा उन सभी ओबीसी की सीट्स पर जनरल जनरल कैटेगरी की जनरल कैटेगरी कर दें तथा उस उस पर दोबारा से रीनोटिफाइंग करें और अधिसूचना जारी करें। और यही बात पटना हाईकोर्ट ने दोस्तों कहा था। जो अगर आप जजमेंट्स की बारह पॉइंट नंबर 135 अगर पढ़ेंगे तो उसके वर्डिक्ट में साफ ऑनरेबल कोर्ट ने कहा था कि the secretary state election commission to carry out the elections only by the immediately renotifying the seats renotifying the seats renotifying the seats and reserve reserve for the OBC category, treating as them as the general category seats, general category seats on direction of the similar in the nature of the dictum of the Honorable Supreme Court of India। मैं दोस्तों बार बार अपने हर वीडियो में ये बातें क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि मात्र और मात्र इतनी ही वर्डिक्ट थी ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट की और कुछ नहीं थी। उन्होंने यह भी कहा था कि हम जो ये कर रहे हैं कि honourable supreme court of India के द्वारा जो 19 अक्टूबर को दी गई थी बात, वही। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात कि क्या और क्या जो आदरणीय Nitish Kumar जी हैं वो ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट और honourable supreme court of India की जजमेंट्स को नहीं मानेंगे? क्या वो ऑनरेबल कोर्ट से भी बड़े हो गए? बड़े हो गए? क्योंकि जो कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया था दोस्तों उस वर्डिक्ट को वो मानने को तैयार नहीं है। तो सर कोर्ट ने कब कहा था कि आप ओबीसी को आरक्षण मत दीजिए? कोर्ट ने तो कहा था कि आप ओबीसी को आरक्षण दें, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई दिक्कत नहीं है। आपको वाली जजमेंट को फॉलो करना होगा, आपको के के कृष्णमूर्ति जजमेंट को फॉलो करना होगा, सब कुछ कहा। लेकिन दोस्तों आपको जान करके ताजुब होगा कि जो आदरणीय Nitish Kumar जी हैं बिहार के मुखिया, वो इस ऑर्डर का कंप्लायंस नहीं करना चाहते हैं। वो दिखाना चाहते हैं कि मैं कोर्ट से भी बड़ा हूं, मैं कोर्ट से भी बड़ा हूं। लेकिन याद रखें Nitish Kumar ji, we are here the democracy and we are here the rule of law. हम लोग रूल ऑफ लॉ में रहते हैं और उसी के अंतर्गत आपको भी रहना होगा, आपको भी रहना होगा। दोस्तों इस नगर नगर निकाय के चुनाव में मुझे तो यही लग रहा है कि आदरणीय Nitish Kumar जो हैं वो ऑनरेबल हाईकोर्ट और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की ऊपर हो गए हैं, वो इनकी बातों को नहीं मानेंगे, नहीं मानेंगे। मैं दोस्तों ये इस बात कह रहा हूं क्योंकि इन्होंने आदरणीय Nitish Kumar जी ने पोल खोल कार्यक्रम भाजपा के खिलाफ शुरू कर दिया है और बिहार के प्रत्येक जिले में, जिला मुख्यालय में ऐसा किया जाएगा। अब ये दोस्तों मेरे समझ से परे है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, कैसा पोल खोल मेरे समझ से परे है। मैं ये बात क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इस इस चुनाव की जब चिट्ठी पहली बार नगर विकास आवास मंत्री की तरफ से लिखी गई थी स्टेट इलेक्शन कमीशन बिहार को, तो उस समय नगर विकास मंत्री जो थे वो भाजपा के थे। तो भाजपा कैसे विरोधी हो गई ओबीसी की, कैसे विरोधी हो गई ओबीसी की? दोस्तों मैं आप सभी के इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताना चाहता हूं कि यहां पे कोई भी राजनीतिकरण जो, कोई भी राजनीतिक दल जो है ना, क्या भाजपा, क्या आरजेडी, क्या लोग, क्या जदयू, क्या एलजेपी, हर राजनीतिक पार्टी ओबीसी का दोहन करना चाहती है, दोहन करना चाहती है और उसको राजनीतिक उपयोग में लाना चाहती है। बस उसका मकसद यही है। वो आपका डेवलपमेंट नहीं चाहती है दोस्तों, नहीं चाहती है। और देखिए आज जो Nitish Kumar जी ने प्रोग्राम शुरू किया, हर पोल खोल कार्यक्रम भाजपा का, अरे भाजपा का जिस समय ये चुनाव का नोटिफिकेशन इशू होने से पहले जब इसके नगर विकास आवास मंत्री ने कहा था कि कोई हर्डल्स नहीं है, उस समय आप थे, उस समय आप भाजपा के साथ थे और भाजपा ने भी किसी ने कुछ नहीं बोला। 2010 से के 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 कृष्णमूर्ति की जजमेंट थी, जिसमें के के कृष्णमूर्ति जजमेंट में कहा गया कि आप ओबीसी को आरक्षण नहीं दे सकते हैं किसी भी लोकल बॉडी के इलेक्शंस में, लेकिन बार बार दिया गया, बार बार दिया गया। लेकिन अब जनता जाग चुकी है और हम लोग जैसे कुछ लोग जाग चुके हैं, ऐसा नहीं होने देंगे आपको, ऐसा नहीं होने देंगे। अब सबसे बड़ी बात देखो, चुनाव टले, टल जाने से आदरणीय Nitish Kumar जी बहुत खुश हैं दोस्तों, क्योंकि नगर निकायों में आपके तानाशाही जो अधिकारियों का कब्जा रहेगा और मलाई खाते रहेंगे, अपना मनमाना कार्य करते रहेंगे, वहां कोई जनता का प्रतिनिधि होगा नहीं, आराम से लूटते रहेंगे। कोई गलत जनता का प्रतिनिधि जब रहेगा तब गलत को गलत कहेगा, तो यहां तो होगा नहीं, यहां इनके अधिकारी आराम से लूटते रहेंगे, कोई कुछ करने वाला नहीं, कोई कुछ बोलने वाला नहीं। और शायद यही चाहते हैं, इसीलिए ये चुनाव टालना चाहते हैं, क्योंकि ऑनरेबल हाईकोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने कहीं नहीं कहा कि आप चुनाव टाल दें। ये आपके मन मनमानीपन का परिणाम है कि आज इतने सारे जो उम्मीदवार हैं वो टकटकी लगा के बैठे होंगे, बैठे हुए हैं कि अब हमारे पैसों का क्या होगा, हम जो चुनाव लड़ना चाहते थे, इतने उत्साहित थे, सारा आपने सबको निराशाजनक कंडीशन में ले आकर के खड़ा कर दिया। और चुनाव नहीं होने का सबसे बड़ा कारण अगर कोई दोस्तों है तो वो है आदरणीय Nitish Kumar जी, और कोई नहीं है दोस्तों, कोई नहीं है। मैं ये डंके की चोट पे कह रहा हूं, क्योंकि मेरे पास मेरे पास क्या पूरे पब्लिक डोमेन में पटना हाईकोर्ट की जजमेंट्स है और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स है। दोस्तों ये कुछ दिन पहले कह रहे थे, मैंने भी एक वीडियो बनाई थी कि कोर्ट में ये कह रहे हैं कि हम अब सुप्रीम कोर्ट को जाएंगे, तो सुप्रीम कोर्ट में तो मैं आपको सबको बताना चाहता हूं कि हाई कोर्ट के, के जो ऑर्डर है उस ऑर्डर के अगेंस्ट में रिव्यू पिटीशन में सुप्रीम कोर्ट जा सकते थे, लेकिन अब तक ये नहीं गए। क्यों? बड़े प्रश्न चिन्ह है दोस्तों, क्योंकि उन्हें बिहार में चुनाव से लेना देना है ही नहीं, है ही नहीं। दोस्तों बिहार गवर्नमेंट जिस चीजों को कर रही है वो एकदम से असंवैधानिक और अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और शायद वो बिहार की जनता के पेशेंस की परीक्षा ले रहे हैं, Nitish Kumar परीक्षा ले रहे हैं। दोस्तों रही बात भाजपा के खिलाफ अभियान की, तो मैं दोस्तों बात बता दूं, ओबीसी के रिजर्वेशन के खिलाफ भाजपा स्वयं नहीं है, क्योंकि आप, मैं बार बार कह रहा हूं कि भाजपा जो भी है, और चाहे आरजेडी हो चाहे जदयू हो, हर व्यक्ति ओबीसी को चुनाव में उपयोग कर रहा है। बस दोस्तों, बस इसको, इस बात को समझने की कोशिश करिए कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जजमेंट्स है, कोई अपने घर से कोई किसी ने नहीं, भाजपा अगर बोल रही है तो मैं भाजपा के तमाम अधिकारियों और भाजपा को चुनौती देता हूं कि उन्होंने जिस समय यह अधिसूचना जारी हुई आठ नवंबर आठ सितंबर को, तो उनका एक भाजपा का कोई प्रवक्ता कुछ बोला, कोई मीडिया वाला कुछ बोला? नहीं बोला। जानते हैं क्यों दोस्तों? क्योंकि सभी लोग इसके समर्थन में थे। लेकिन जो ही पटना हाईकोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट्स दी, उसका राजनीतिकीकरण हो गया, राजनीतिकीकरण हो गया और कुछ नहीं हुआ दोस्तों। ये इस चुनाव को टालना चाहते हैं Nitish Kumar जी और कुछ नहीं। और दोस्तों मैं आप सभी को एक बात बता देता हूं कि जिस तरीके से ये सब कुछ किया गया है, सारी राजनीतिक पार्टियां जो हैं अपना अपना रोटी सेक रही हैं और ओबीसी को जो वर्ग के लोग हैं, दोस्तों मेरे समझ से परे है कि कहां कोर्ट ने कहा कि आप ओबीसी को आरक्षण मत दें, मत दें। ये किस तरीके का ड्रामा बिहार में चलने लगा, ये मेरे समझ से तो दोस्तों परे है। दोस्तों कुछ सवाल है मेरे, मैं मेरे कुछ सवाल हैं आदरणीय Nitish Kumar जी से मैं पूछना चाहूंगा, क्योंकि बार बार मुझे इतनी सारी वीडियो बनाने के बाद लोगों का फोन आ रहा है और लोगों का सबसे पहला जानते हैं दोस्तों सवाल क्या है, वो यही सवाल है कि ये चुनाव कब होगा। तो इसका एक लाइन में उत्तर यह है कि ये चुनाव तब होगा जब Nitish Kumar जी चाहेंगे तब होगा, नहीं तो ये ऐसे ही चुनाव लटका रहेगा, लटका रहेगा। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन बार बार लोग ये पूछ रहे हैं कि क्या नॉमिनेशन जो हमने किया है वो रद्द हो जाएगा? तो हाँ दोस्तों, मेरी जो कानूनी समझ है उस हिसाब से तो आपको नए सिरे से नॉमिनेशन करना पड़ेगा, बाकी जो होगा वो आपके सामने आएगा। अब तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण सवाल दोस्तों कि सरकार यह कह रही है कि अति पिछड़े के वर्गों के हितों में कोई समझौता नहीं होगा, चुनाव में जो है हम रिजर्वेशन देकर ही रहेंगे। तो सवाल सबसे बड़ा है दोस्तों कि आदरणीय Nitish Kumar जी को रिजर्वेशन देने से रोका किसने है, रोका किसने है? क्या कोर्ट ने रोका है? क्या पटना हाई कोर्ट ने रोका है? नहीं रोका है। क्या सुप्रीम कोर्ट ने रोका है? नहीं रोका है। केवल और केवल मनमानीपन कर रहे हैं Nitish Kumar, मनमानीपन कर रहे हैं। और जितने भी उम्मीदवार हैं वो इनके खिलाफ ना हो तो आप लोग हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जाएं कि हमारा इतना बड़ा लॉस हो गया और इतना हमारा मेहनत लगा इनके द्वारा, और ये अभी इलेक्शन नहीं कराना चाहते हैं। अगर आप सरकार चाहती है कि इलेक्शन हो तो रिव्यू पिटीशन में क्यों नहीं जाती है सुप्रीम कोर्ट? वहां मालूम चलेगा ना कि क्या होगा। रिव्यू पिटीशन में तो फिर सीडब्ल्यूजेसी में आप सिविल रिट में जा सकते हैं। बहुत सारे मोड हैं और बहुत सारे आपके पास कॉन्स्टिट्यूशनल पावर्स हैं, लेकिन आप कुछ नहीं कर रहे हैं, केवल और केवल जनता के बीच में चले आए, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की ऑर्डर्स को, ऑर्डर के खिलाफ आपको कोर्ट जाना था तो आप जनता के बीच में चले आए कि हम जनता में फैसला करेंगे। अरे कैसे फैसला कर देंगे सर? या क्या ये देश में रूल ऑफ लॉ नहीं है? क्या इस देश में कानून नहीं है? दुर्भाग्य है ऐसे मुख्यमंत्री का दोस्तों, दुर्भाग्य है कि इतने लोगों को परेशान करके रख दिया गया, लेकिन अब लग रहा है कि चुनाव ही नहीं होगा। और मैं डंके की चोट पर दोस्तों कह रहा हूं कि जिस तरीके से इनकी रवैया है उससे चुनाव नहीं होगा। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने आरक्षण देने के लिए कहा, हाई कोर्ट ने आरक्षण देने के लिए कहा और कहा कि आप एक एम्पेरिकल डेटा बनाएं, आप एक स्वतंत्र कमीशन की स्थापना करें, आप जो है एम्पेरिकल डेटा के साथ साथ आप ये पता लगाएं उसमें कि ओबीसी के अंतर्गत जो ईबीसी कैटेगरी को आपने चुनाव में आरक्षण दिया है वो कितना बैकवर्ड है राजनीतिक रूप से। आप कह रहे हैं कि राजनीतिक रूप से हमने कह दिया है मंडल कमीशन बना दे, नाइन जो जेपी कमीशन की, जेपी की जो थी वो हमने लिख दिया है, सब कुछ कर दिया है। तो सर मैं आपको बता दूं इस वीडियो के माध्यम से सभी लोगों को, जो बिहार सरकार दलील दे रही थी पटना हाईकोर्ट में वो सरासर गलत था। वो केवल और केवल आर्थिक और आर्थिक आधार पे और नौकरियों की के लिए डेटा है, ना कि राजनीतिक पिछड़ेपन का डेटा है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, कोर्ट ने यह भी कहा था कि आप जो भी आरक्षण दे रहे हैं वो 50% से ज्यादा आरक्षण नहीं दे सकते हैं, उसमें इंदिरा सोनी का जजमेंट भी है। दोस्तों इसी सवाल के साथ मैं ये वीडियो जो है अंत कर रहा हूं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल दोस्तों, अगर बिहार में चुनाव नहीं हो रहा है तो उसके एक आदमी दोषी है जिसका नाम है आदरणीय Nitish Kumar जी, और कोई नहीं। बाकी देखते रहें दोस्तों मेरा आप यूट्यूब चैनल, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरे यूट्यूब चैनल को दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद।